कि इस गानी का step हर कोई copy कर रहा है और हम बात भी करने वाले हैं इसी film के review के वारे मैंने देख लिया film और से देखने के बाद ऐसा लगा निम्सें के एकक डिटील में बात करें यारenda good लेकिन वह फिल्म दूसरी थी इसमें रूमेंस का तलुका कुछ ज्यादा ही हौट लगाया गया है और उसमें थोड़ा कम बाला था और हम बात करेंगे श्रिफ और स्रिफ बेड नियूज के बारे में जिया विकी कॉसल एक ऐसा एक्टर एक ऐसा करेक्टर कि भाईया किसी फिल्म में आ जाए तो भाईया 100 क्रोर का आकड़ा छू जाता है जिया टिक्टो की भारी एडवांस बुकिंग के साथ में जबरदस्त बंफर कलेक्शन की तरह बढ़ेगा क्योंकि वाके में फिल्म में इंटर्टेन्मेंट जोन खो जा गया है बड़ा बड़ा सेट नहीं चाहिए बस कंटेन्ट चाहिए और कंटेन्ट अगर अच्छा हो तो भाई ओडियन्स सर के बल जरूर जाएगी और खास करके जो गाने के तरका डाला गया बॉलीवूर्ड मतलब गाना और गाना भाईया गाने का जो तरका डालके फिल्म को हाइप क्रियेट किया गया है वो कहीं ना कहीं भाई डिरेक्टर और प्रोडूसर को दोनों को फायदा हुआ हला कि अक्टर को भी फायदा हुआ सब को फायता हुआ और फिल्म जुवान पे धीरे धीरे चड़ेगा लेकिन डिस्क्लेमर अगर फैमिली के साथ देखने चाओगे तो थोड़ा बोरियत होगे फिल्म सरिफ लड़कों के दिमाग में रखके बनाया गया यानि लड़कों के लिए है यानि कि जो कुबारे हो अपनी बीबी के साथ जा सकते हो किसी और के साथ नहीं जा सकते है यानि बाल बच्चों के साथ नहीं जा सकते है और गल्फिंड हो तो ठीक है यार कोनी की सीट प यह suspense है जी हां यानि कि एक ही पेट में जो बच्चा पल रहा है उसके दो बाप भाई एक बच्चे के दो बाप कैसे हो सकते यह साला science fiction वाला नहीं है बलकि यह doctor वाला theory वाला fiction है और doctor अगर सामने है तो doctor बोल दिया है कि भाईया जो तुम्हारा पेट में बच्चा है उसके ब चलेगा कि भाई बाप है कौन औरिजिनल है कि कोई तीसरा तो कहीं नहीं मार दिया है भाई यह जो दोनों आपस में लड़ रहे हैं वो कहीं किसी और का तो नहीं है जी हां भाई कि heroine जो है अपने अभने की जवरदस्त है यानि कि जो पंजाबी actor है वो भी जवरदस्त है यानि कि कुल मिला के कहा जाए तो भाई फिल्म बड़ा खतरनाग है और खास करके romance का जो level डाल दिया गया है एकदम hotness की हदाएं डाल दिया गया है जो आप गाने में देख रहे ह उससे एक level ऊपर आपको मिलेगा हो सकता है उतना ही मिलने वाला उसके एक level ऊपर मिलेगा dialogue एकदम आपको perfect नहीं मिलेगा आपको कहींपी dialogue का बोरियत नहीं मायसूस हो hogा है मतलब dialogue cut to cut älाल गया है बोरियत जो feeling होती है न वो नहीं है मतलब सब चीज ओके-ओके-ओके-ओके है मतलब आप ये कह सकते हो कि आज के जनरेशन के टाइम पर आज कल का जो रोमैंस चल रहा है ना एक से प्यार फिर दूसरे से साम को प्यार सुबह किसी और से प्यार ये जो ने चल रही है ना वो आपको इसमें मिलेगी और उसके बाद फिर फैमिली प्लानिंग वाला जे हिसाब किताब जो मेलो ड्रामा जो है ना जो बॉलिवूड की फिल्म में जो मेलो ड्रामा होता है बच्चे को लेकर अटैचमेंट जो होती है उसी के उपर है लेकिन ये नए जन्रेशन के टाइम पे दिखाया गया, यानि कि नए लोग किस तरीके से जोचते हैं, उसको लेकर है, कुल में लाकर कहा जाए, फिल्म बहुत फाडू है, मतलब देखने लाइक है, ऐसा लगता है कि भाई, इस तरीके का नया कंटेन इजाद किया गया, बॉल मतलब कुल में लाकर कहा जाए, तो भाई, फिल्म देखने लाइक है, अगर आपने नहीं देखा है, तो जरूर देखो, और भाई, ये जो खिचड़ी पकरी है, कि बच्चे का बाप कौन है, दोनों है कि नहीं है, ये आपको थेटर में ही देखके मिलने वाला है, कुछ कहन तो नीचे कमेंडे बोक्स में जरूर बताना, मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्निवाद